से पी के मरता है तो उसका परिवार तो दोषी होता नहीं।
तो मैं धन्यवाद करता हूं, शराब नीति पर पुनर्विचार करें मुख्यमंत्री।
भाई शराबबंदी चालू होनी चाहिए, समर्थन तो उनका भी है।
जहरीली शराब से हो रही हुई मौतों को लेकर अब राज्य सरकार ने बड़ा फैसला लिया है और मुख्यमंत्री nitish kumar ने खुद इशारों ही इशारों में कहा है कि अगर आर्थिक मदद देने की बात हो या अन्य किस तरह की अगर जो है बात हो शराबबंदी को लेकर, तो उसमें तमाम सर्वदलीय बैठक बुलाकर उसमें निर्णय लिया जाएगा। हमारे साथ BJP के जो है विधायक है, विधायक जी, मुख्यमंत्री ने जो कहा है कि अब आर्थिक मदद देने को लेकर जो है कुछ विचार होगा और विचार तब होगा जब सर्वदलीय बैठक होगा। लगता है कि आप लोगों ने जो प्रेशर दिया था उसका कहीं ना कहीं असर अब दिख रहा है।
देखिए, मुख्यमंत्री जी जो हैं वो भी मानव हैं और वो भी समाज के अंदर से ही उत्पन्न हुए हैं, ऐसा नहीं है कि बाहर कहीं विदेश से आ गए हैं। तो जब कोई शराब से पी के मरता है तो उसका परिवार तो दोषी होता नहीं है। और कहीं ना कहीं हम लोग जब इस बात को मुख्यमंत्री जी के सामने रखे, सदन में रखे, हम लोग उनके पीड़ित परिवार से मिले, तो हम लोगों को भी लगा कि ये पीड़ित परिवार दोषी नहीं है। और कल जो मुख्यमंत्री जी ने कहा है, भारतीय जनता पार्टी जो दबाव दिया, जो सत्य बात को रखा, उनके दिमाग में, जहन में आया और तब उन्होंने निर्णय लिया कि हम सर्वदलीय बैठक करके इसको निर्णय लेंगे।
लगता है कि अब फायदा होगा, कम से कम लोगों को मदद मिलेगी।
बिल्कुल बिल्कुल ठीक है, हम लोग प्रेरित करेंगे, लेकिन फायदा परिवार को हुआ। जो अपराधी बन जाता, आर्थिक तंगी के चलते कोई गलत काम करता, वो नहीं कर पाएगा। अब।
खासतौर पे कहा है कि जो भी शराब से लोग मरते हैं उनसे उनके परिवार से शपथ दिलाएंगे, उसके बाद आर्थिक मदद अगर देनी होगी तो सर्वदलीय बैठक होगी। लगता है कि ये बड़ी पहल है मुख्यमंत्री की।
निश्चित रूप से शराबबंदी बिहार में जानलेवा और विफल है, उस पर निश्चित रूप से कोई विचार होना चाहिए। आज होम डिलीवरी हो रहा है, घर घर पहुंचाया जा रहा है शराब। शराब से एक बड़े राजस्व जो प्राप्त होता था राज्य को, वो भी राजस्व पब्लिक के और माफिया के जेब में जा रहा है। तो अगर मुख्यमंत्री जी ने ऐसा कहा है तो मैं धन्यवाद करता हूं, शराब नीति पर पुनर्विचार करें मुख्यमंत्री,
आर्थिक मदद देने पर कहा है कि जो परिवार के लोग
आर्थिक मदद भी करें और शराब नीति पर पुनर्विचार भी करें।
देखिए, नीतीश जी ने कल अपने भाषण में, अगर आप लोगों ने गौर से सुना होगा, तो उन्होंने ये नहीं कहा कि मुआवजा देने में बात करेंगे, लेकिन जो शराब के धंधे में जो लोग हैं या शरा-, जहरीली शराब पीने के बाद जो मर जाते हैं, तो उनके परिवार के लिए बेहतर क्या हो सकता है, उनके शिक्षा का सवाल है, उनके रोजगार का सवाल है, इन सवालों पर हम सर्वदलीय बैठक बुलाकर के विचार करेंगे। उन्होंने कभी भी नहीं कहा कि मुआवजे तो हम देंगे ही नहीं, इन्होंने नहीं, ये नहीं कहा। उन्होंने साफ-साफ उनका ये कहना है कि हम जो उनके जाने के बाद जो उनकी लाइबिलिटीज है उन पर हम सर्वदलीय बा-, विचार करेंगे कि इस तरीके से वो भी हमारे समाज के अंग हैं और जहरीली शराब पीकर के उनकी मौत हुई है, लेकिन शराब पीने वालों को बढ़ावा नहीं दिया जा सकता है, इसी वजह से मुआवजा देने की बात नहीं है।
हाँ, मुआवजा, शराब पी करके अगर कोई मौतें हो रही हैं तो उसको मुआवजा, जब यहाँ पर शराबबंदी कानून लागू है, आप नियम को स्वयं तोड़ रहे हैं तो फिर नियम तो स्वयं तोड़ रहे हैं ना, इसके लिए जिम्मेदार तो आप स्वयं हैं। तो इसलिए सरकार जो परिवार, जो गरीब परिवार, जो दलित पिछड़ा परिवार, जो शराब से ज्यादा जिनकी मौतें हो रही हैं, तो उनके, उनके पुनर्वास के लिए, आ, उनके रोजगार के लिए, उनके पढ़ाई लिखाई पे सरकार उस पर विचार करेगी। तो BJP वाले सदन में क्यों नहीं कहते हैं हम कि भाई शराबबंदी चालू होनी चाहिए? समर्थन तो उनका भी है। तो शराबबंदी के एक आंकड़ा भी मुख्यमंत्री जी ने पेश किया कि निन्यानवे परसेंट महिलाएं और तिरानवे परसेंट पुरुष चाहते हैं कि बिहार में शराबबंदी लागू रहे। ये शराबबंदी अच्छी चीजें हैं। तो तोड़ने वाले हर एक जगह हैं, उन पे सख्ती से उससे निपटा जा रहा है।